तच का जो प्रॉब्लिम था वो सॉल्फ हो गया इंशालला ये देखिए एकदम स्मूर्ली काम कर रहा है कोई भी दिक्कत अभी इसमें नहीं है इंशालला देख लिजए हेलो दोस्तों ये पोको X3 है जिसका टच काम नहीं कर रहा है यहां पर देखिए इसक्रीन लॉक करने क सब्सक्राइब बात वी काम नहीं करता है डॉबल टैप यह भी नहीं है । जैसे के टाउग बैक ऑन होने के वाईसे काम नहीं करता है है फैसे और जो भी है मैं आपको बता दूँ गां इन्शालला इसको पैसे रिक्प्यर करना है कि एस दिश्वान इस का एक बार झाल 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 बोड को रिमूब करना है इस बोड में मैंने काम किया था इसका जो sound और friend camera है वो काम नहीं कर रहा था तो मैंने इसका जो CPU है उसको replace किया था देखिए यहापकर CPU में काम किया गया है आपको zoom करके दिखा देता हूं यह देखिए सब्सक्राइब में मैंने यहां पर काम किया था हो में सिप्यू को रिबॉल करके देखा था फिर भी नहीं वा तो हमने इसको चैंच कर दिया था हमें क्या करना इस सेप्यू को अल्का सा हीट करके देखना है इसको थोड़ा ऐसा हमें घरम करना है जादा नहीं ऐसा नहीं कि बॉल एक्जेस्ट हो जाए तो पीस शौट हो जाएगा पेशार आपको बहुत ही कम रखना है तकि आजू बाजू में जो भी आईसी है यहां पर देखिए यह में सी को मैंने ब्लॉक कर दिया है इसमें जाने क चांस नहीं है बड़ दूसरा कोई कैपिसिटर हीले नहीं इसके वैसे आपको पिशर कम रखना है बस हो गया इतना काफी है ज्यादा पिशर इसमें नहीं डालना है अब इसको हटा देता हूँ यहां से अब एक बार हम इसको फिटिंग करके चेक कर लेते हैं जो टच का प्रॉब्लम है वो सॉल हो आयकी नहीं हो कि दोस्तों मुबाइल हमारा ओन हो चुका है अब देखते हैं यह देगे टाच इसका काम कर रहा है देख लिए यह मैं वापस दिखा देता हूँ आपको इसको आन होने दिए देखिए मैंने की पेड ओन किया है यहां पर प्रॉब्लम था वो सॉल है देखिए एकदम स्मूदली काम कर रहा है कोई भी दिक्कत भी इसमें नहीं है इंशाला देख लिए भाई मैंने वन नहीं किया यह वहली बात हुए कि मैंने किया नहीं तू चलो चलिए दोस्तों अब को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक करें अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो याद कर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट ठेक के मारो या फिर मॉम्बत्ती मुझे नहीं पता बस बस क्लिक हो जाना चाहिए अब मैं भी जा रहा हूं मुझे बच् को काली सिखानी है